Hello friends, welcome to Exampur IAS English medium channel. मैं अरुण कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Exampur IAS English medium channel पर। दोस्तों, आप लोगों को सेशन में हम आगे बढ़ें इससे पहले बताते चलें कि जो हमारा रिपब्लिक डे ऑफर था 45% डिस्काउंट का, कोई भी कोर्स आप परचेज करते हैं और उसमें अगर कोड यूज करते हैं B H A R A T Bharat 45, तो आपको मिलेगा 45% का डिस्काउंट। ये ऑफर आपका एक्सटेंड कर दिया गया है और अभी इसको यूज करके कोई भी कोर्स अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो पूरा फायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो जो लोग भी नए हमारे साथ जुड़ रहे हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक तुरंत से तुरंत पहुंच सके। और जैसा कि आप मेरे पीछे स्क्रीन पे देख सकते हैं, बजट रिलेटेड इंपॉर्टेंट मतलब फैक्ट्स, जो हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं उस पे आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। बजट 22, 2022 का जो की हाइलाइट्स है यह आपको नेक्स्ट क्लास में 3 बजे से समृद्धि मैम द्वारा ये क्लास लिया जाएगा, जिसमें जो भी आज पार्लियामेंट में डिस्कशंस वगैरह हुए, जो भी अनाउंसमेंट हुए, वो सारी चीजें आपको जानने को मिलेंगी। तब तक उससे पहले इस बजट के रिलेटेड हम कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पे बातें करेंगे। Apoorva Jaiswal, very good afternoon to you. Shekhar ji, जिंदगी विद देसी तड़का, मयंक तिवारी, प्रवीण जी, आप सभी का क्लास में स्वागत है। जयश्री जी, आपका भी क्लास में बहुत बहुत स्वागत है। जो भी हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, इवन संजीवनी बैच के बीपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए भी एक इवेंट लेके मैं आ रहा हूं, जो डेट वगैरह अनाउंस हो चुका है, बीपीएससी प्रीलिम्स 2022 डेट आ गई है, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। बजट के रिलेटेड हिस्टोरिकल फैक्ट्स की हम बात करेंगे, कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करेंगे। बजट में आज काफी कुछ अनाउंसमेंट आपको देखने को मिलेगा, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, चाहे फिर वो युवाओं को लेकर हो, चाहे फिर रोजगार का मामला हो, सब पे कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट आए हैं। निर्मला सीतारमन जी जो कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा पेश किया गया ये बजट। तो चलिए अगर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात की जाए तो आप सबसे पहले इस व्यक्ति को देखिए जो लेफ्ट हैंड साइड पिक्चर में दिख रहा है आपको। इस व्यक्ति का नाम है जेम्स विल्सन।
जेम्स विल्सन इनका नाम है और इन्हें ये कौन थे, क्यों इनके बारे में मैं डिस्कशन कर रहा हूं, क्योंकि ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 1860 में इंडिया का बजट प्रेजेंट किया था। इंडिया बिफोर इंडिपेंडेंस 1860 की बात है। 1857 में सिपाही म्यूटिनी हो चुका था, रिवोल्ट हो चुका था 1857 का, और उसके बाद जो पहला बजट पेश किया गया था वो 1860 में पेश किया गया था। किसके द्वारा? जेम्स विल्सन द्वारा। The first budget for India was presented by Scottish economist James Wilson in 1860। तो ये कुछ की फैक्ट्स आपको one day exam, PCS exam यहां पे तो हेल्पफुल साबित होंगी ही, प्लस जब आप कोई मेंस का पेपर वगैरह लिख, लिख रहे हैं तो वहां पे भी ये आपको एज अ फॉडर बहुत ज्यादा हेल्पफुल आपके लिए साबित होगा। तो देख लीजिए, इंपॉर्टेंट व्यक्ति जेम्स विल्सन का नाम आता है जिन्होंने पहली बार बजट प्रेजेंट किया था। He was a Scottish economist. अगर कुछ डिटेल इनके बारे में बात करें तो देखिए, man behind, man behind India's first budget. Who was the man behind India's first budget? James Wilson, जिनका पिक्चर आप देख सकते हैं। Scotsman James Wilson, the popular economist, introduced first budget of, it's not independent, ठीक है, ये ब्रिटिश डिपेंडेंट आपका हो जाएगा, ठीक है। First budget of dependent India in 1860 and it looked very different then. तो पहली बार जो बजट पेश किया गया था इंडिया का, India was not independent country, इसीलिए मैंने यहां पे काट दिया है। फर्स्ट बजट, ठीक है, ऑफ डिपेंडेंट इंडिया इन 1860। तो 1860 में इन्होंने पहली बार बजट पेश किया था। Gaurav ji, very good afternoon to you, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अभी हम हिस्टोरिकल फैक्ट्स, कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बात कर रहे हैं जो बजट के रिलेटेड है। एग्जाम में कई बार आपको क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलता है, प्रीलिम्स के पेपर में, तो आप ध्यान से देख लीजिए। उसके बाद जो बजट क्या की हाईलाइट्स हैं वो समृद्धि मैम द्वारा 3 बजे लिया जाएगा। He founded the Economist Weekly and the Chartered Bank of India. ये जो महाशय हैं इन्होंने द इकोनॉमिस्ट नाम का वीकली भी इनके द्वारा फाउंड किया गया, plus Chartered Bank of India, Australia and China, which merged with Standard Bank in 1969 to form Standard Chartered. ठीक है, तो अगर जेम्स विल्सन की बात किया जाए तो he was very well known economist, और इन्होंने द इकोनॉमिस्ट नाम का वीकली भी इनके द्वारा लिखा गया। उसके बाद he was behind foundation of Australia, China and Chartered Bank of India. जो चार्टेड बैंक के बारे में आप सुनते हैं तो कौन था इसके पीछे, चार्टेड बैंक के पीछे, तो ये थे आपके जेम्स विल्सन। लेटर ऑन क्या हुआ, 1969 में ये सब मर्ज होके स्टैंडर्ड चार्टेड के नाम से बन गए। और ये देखिए एक इंपॉर्टेंट कमेंट किया गया है कार्ल मार्क्स द्वारा। कार्ल मार्क्स जिनको आप सभी जानते हैं, उन्होंने इनके बारे में क्या कहा था? Economical mandarin of high standing. Economical mandarin, economical mandarin, mandarin से आप क्या समझते हैं? तो मैंड्रिन मतलब समझ लीजिए कि जो जिसके पास काफी ज्यादा पावर है, जो गवर्नमेंट में रहते हुए he has, uh, very high powers, like, uh, important bureaucrat हुए, जैसे जो पॉलिसीज वगैरह बनाने में बहुत अहम रोल निभाते हैं, ऐसे इनको क्या कहा जाएगा? मैंड्रिन, जिसके पास गवर्नमेंट में रहते हुए काफी ज्यादा पावर होता है। तो इकोनॉमिक्स के फील्ड में इनके लिए मार्क किया गया है कार्ल मार्क्स द्वारा कि he was economical mandarin of high standing. Alright, चलिए ये इंपॉर्टेंट फैक्ट ध्यान में रखने वाली बात, जेम्स विल्सन ने पहली बार 1860 में इंडिया का बजट प्रेजेंट किया था and he was Scottish economist. He was also founder of the weekly The Economist and he was the man behind foundation of Chartered Bank of India, Australia and China, which merged with Standard Bank in 1969 to form Standard Chartered. तो जेम्स विल्सन का आप लोग नाम ध्यान रखेंगे, कभी एग्जाम में आता है तो इंडिया का पहला बजट जेम्स विल्सन ने <clears throat> प्रेजेंट किया था। अब देखिए first budget of independent India की बात करते हैं। इंडिपेंडेंट इंडिया की अगर बात करें तो पहला बजट किसने पेश किया था? इंडिपेंडेंट इंडिया जो 15 अगस्त 1947 को हमें आजादी मिल गई <clears throat> after declaration of Lord Mountbatten, India Independence Act जो पास हुआ उसके बाद 15 अगस्त को हमें आजादी मिल गई। <clears throat> तो उसके बाद किस व्यक्ति ने पहला बजट प्रेजेंट किया? तो देखिए सर रामसामी, सर रामसामी चेट्टी कंडासामी समुखन चेट्टी, ठीक है, लंबा चौड़ा नाम है। Sir Ramaswamy Chetty Kandasamy was an Indian lawyer, economist and politician who served as independent India's first finance minister from 1947 to 1948। तो 1947 टू 1948 इंडिया के फर्स्ट ये फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पे इन्होंने काम किया। किसने? रामासामी चेट्टी कंडास्वामी। तो अगर इनकी बात की जाए तो he was the first man to present budget for independent India. आजाद भारत के लिए बजट पेश करने वाले ये पहले व्यक्ति थे, ध्यान रखिएगा। He also served as President of India's Central Legislative Assembly from 1933 to 1935 and Diwan of Cochin Kingdom from 1935 to 41. इनके रिगार्डिंग कुछ इंफॉर्मेशन है। पहले फाइनेंस मिनिस्टर थे, इन्होंने पहला इंडिपेंडेंट इंडिया का बजट पेश किया और he has also served as president of India's Central Legislative Assembly.
Shri Shanmugam Chetty presented the first budget of independent India on 26 November 1947। तो दो चीजें हैं, अगर 1860 की बात की जाए तो जेम्स विल्सन आते हैं आपके, James Wilson presented the budget first time. और उसके बाद अगर इंडिपेंडेंट इंडिया का कोई क्वेश्चन आ जाता है कि इंडिपेंडेंट इंडिया का किसने पहली बार बजट प्रेजेंट किया, तो he was none other than Shri Ramaswamy Chetty Kandaswamy Shanmugam Chetty. ठीक है, तो इन्होंने कब पेश किया था बजट? 26 नवंबर 1947 को इन्होंने प्रेजेंट किया था। Ajit Yadav ji, very good afternoon to you, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। मैं अभी डिस्कस कर रहा हूं interesting facts related to budget, और उसके बाद जो भी आज बजट में डिस्कशन वगैरह हुआ है वो आपका नेक्स्ट क्लास में लिया जाएगा। चलिए, तो आपने देख लिया इंडिपेंडेंट इंडिया का भी हमने देख लिया किसने प्रेजेंट किया। अब फर्स्ट यूनाइटेड इंडिया की बजट की बात करते हैं। तीन चीजें हैं, डिपेंडेंट इंडिया का तो जेम्स विल्सन ने किया, इंडिपेंडेंट इंडिया का रामास्वामी चेट्टी ने किया। अब यूनाइटेड इंडिया, आपको भी पता है कि आफ्टर इंडिपेंडेंस क्या हुआ था, सरदार वल्लभ भाई पटेल के एफर्ट से बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स को भी मर्ज किया गया, इंडिया को यूनाइट किया गया। तो यूनाइटेड इंडिया की अगर बात की जाए तो वो आपके जॉन मथाई साहब ने पहली बार बजट प्रेजेंट किया था यूनाइटेड इंडिया का। Chetty was succeeded by John Mathai, who in 1949-50 delivered the most lucid budget speech as he took the decision not to read out all the details, telling member what a white paper with all detail was being circulated. तो पहला इन्हों, इन्होंने किसको सक्सीड किया? आपके जो चेट्टी साहब हैं उनके बाद जॉन मथाई साहब के हाथ में फाइनेंस मिनिस्ट्री की कमान गई और इन्होंने फिर यूनाइटेड इंडिया का पहला बजट पेश किया। He gave a mini lecture on inflation and economic policies. It was the first budget. It was the first budget for a really united India, since it included the financial statement for former princely states, and where the biggest news was the news of forming of planning commission and the need of for having 5-year plan. तो रियल बजट अगर कहें, यूनाइटेड इंडिया का रियल बजट, तो पहली बार उसे जॉन मथाई साहब ने पेश किया। डिफरेंस देखिए, इंडिपेंडेंट इंडिया का रामास्वामी जी ने पेश तो किया था बजट 26 नवंबर 1947 को, पर उसमें प्रिंसली स्टेट जो पहले थे उनके रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट नहीं था। जबकि जॉन मथाई ने जब बजट प्रेजेंट किया तो उसमें प्रिंसली स्टेट जो अर्लियर प्रिंसली स्टेट थे इंडिया में मर्ज हो गए, उनके रिलेटेड भी कुछ स्टेटमेंट्स थे।
प्लस इनके स्पीच में आप फाइनेंशियल प्लानिंग कमीशन की बात आई, फाइव ईयर प्लान की जरूरत क्या है उसके रिलेटेड इन्होंने स्टेटमेंट दिए। तो इस बजट को माना जाता है कि यूनाइटेड इंडिया का पहला रियल बजट था, वो पेश किया था जॉन मथाई साहब ने। तीन चीजों तीन चीजों का आपने देखा कि डिपेंडेंट इंडिया का पहला बजट किसने किया था पेश, जेम्स विल्सन ने इन द ईयर 1860। इंडिपेंडेंट इंडिया का रामास्वामी चट्टी जी ने किया था 26 नवंबर 1947 को, but it lacked statements regarding financial position of princely states. Real में यूनाइटेड इंडिया का बजट पेश किया फिर जॉन मथाई जी ने, जिसमें प्लानिंग कमीशन की बात कही गई, as well as five year plan की बात की गई, प्लस जो भी प्रिंसली स्टेट मर्ज हुए थे उनके रिलेटेड भी चीजें कही गई। ऑल राइट, सोनी कुमारी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। Mausam Singh very good afternoon to you. ये क्वेश्चंस बजट तो आज पूरा न्यूज में है, आप देख ही रहे हैं, काफी चर्चाएं हो रही हैं, तो बजट के पीछे की कहानी थोड़ा हम देख रहे हैं, जो कि आपके एग्जाम में कहीं भी फ्लैश हो सकता है क्वेश्चन पेपर पे। तो चलिए the Brit connection of to budget की बात कर लेते हैं कि भाई बजट से ब्रिटेन का क्या कनेक्शन रहा है, उस पर कुछ चर्चा कर लेते हैं। आपको बताते चलें कि आप देखते हैं कि जो बजट है इसमें सीक्रेसी को बहुत ज्यादा मेंटेन किया जाता है, सारे इंफॉर्मेशन को सीक्रेट रखा जाता है, चीजों को सीक्रेटली प्रिपेयर किया जाता है। इसके पीछे ब्रिटेन कनेक्शन है। प्लस जो बजट की टाइमिंग है, उस जो टाइमिंग है उससे भी कुछ ना कुछ ब्रिटेन कनेक्शन रहा है। आप देखिए एक्चुअली था क्या कि यूनाइटेड किंगडम की अगर बात करें तो वहां पे दोपहर में बजट पेश किया जाता था, 12 बजे मान लीजिए बजट पेश किया जाता था। अगर वहां पे 12 बजे टाइम देख के उस हिसाब से इंडिया में भी बजट पेश किया जाता था तो हमारा क्या है, प्लस फाइव आवर थर्टी मिनट्स हम अहेड चलते हैं। तो हमारे यहाँ तो शाम हो जाती थी, वो अपने यहाँ से बोलते थे, उनके यहाँ पे ब्रिटेन में क्या होता था, अच्छा चलो 12 बज गया है दिन का, इंडिया वालों को बोलो अपना बजट वजट डिस्कस करें। तो जब इंग्लैंड में 12 बज रहा होता तो इंडिया में शाम के 5:30 बज रहे होते हैं, बिकॉज अगर स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से बात की जाए तो हम 5.5 घंटा ग्रीनविच से आगे चलते हैं, चलते हैं ना, ये बात तो आपको पता होगा। पंकज जी गुड आफ्टरनून, बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में। तो देखिए ब्रिटेन का कनेक्शन ऐसे रहा है कि जो हमारा 5:30 बजे बजट पेश होता रहा है हमेशा से, उसके पीछे ब्रिटेन कनेक्शन था। ब्रिटेन में दोपहर 12 बजे कहा जाता था कि हाँ भाई इंडिया में पेश कर दो, तो इंडिया में तब तक 5:30 बज चुके होते शाम के। अब ये चीज चेंज हुई थी 1999 में, 1999 में जब यशवंत सिन्हा जी आपके फाइनेंस मिनिस्टर बने थे तब ये चेंज हुआ, नहीं तो काफी लंबे समय तक बजट शाम को ही पेश हुआ करता था, जिसकी वजह से डिफरेंट डिफरेंट जो स्टेक होल्डर हैं, जैसे स्टॉक मार्केट, स्टॉक मार्केट आपका 9 बजे सवा नौ बजे खुलता है, शाम को साढ़े तीन बजे बंद हो जाता है। उसके बाद बजट पेश होता है तो फिर उसका रिएक्शन अगले दिन देखने को मिलता है। स्टेक जो आपका स्टॉक मार्केट है, शेयर मार्केट है, उसका भी डिमांड था कि नहीं भाई बजट अर्ली पेश होना चाहिए। तो फिर क्या कर लिया गया, टाइम को 1999 में चेंज किया गया, साढ़े पांच से ग्यारह कर दिया गया कि भाई हम सुबह 11 बजे पेश करेंगे। ठीक है, तो पहले से ही ये जो 11 बजे का ट्रेंड है ये 1999 में आया। चलिए देख लेते हैं statement. Our budget follows the UK budget in many ways, including for many years timing since it used to be held at 5:30 PM, which was known in the UK, and extreme secrecy. Secrecy पे भी देखते हैं, which may have been reinforced here by scandal that broke out in UK just as R.K. Shanmukham Chetty, the first FM, was preparing his first budget. जो सिक्रेसी यहां पे मेंटेन की जाती है उसके पीछे भी ब्रिटेन कनेक्शन है। अब देखिए ब्रिटेन में हग डाल्टन थे, बजट वजट पेश करने जा रहे थे पार्लियामेंट में, तभी उन्होंने किसी जर्नलिस्ट से बातचीत की, कुछ चीजें को शेयर कर दिया उन्होंने, और जर्नलिस्ट ने क्या किया कि बजट पेश होने से पहले ही न्यूज में डाल दिया कि ये ये चीजें हैं, न्यूज को लीक कर दिया, और इस लीकिंग की वजह से हग डाल्टन को रिजाइन करना पड़ा था अपने पोजीशन से। इसलिए वो लोग बहुत फिर सिक्रेसी मेंटेन करने लगे, और यही सिक्रेसी हमारे इंडिया में भी मेंटेन की जाती है। राज जी बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में, very good afternoon to you. तो देखिए, on budget day in United Kingdom कब, 1947 की कहानी है। Hugh Dalton, the British chancellor of the Exchequer, met a journalist when he walked into parliament and mentioned few details on tax changes he was planning. कुछ टैक्स चेंजेस के बारे में उन्होंने हल्का फुल्का डिस्कशन कर लिया उस जर्नलिस्ट से। हुआ क्या एज अ रिजल्ट कि journalist broke the story before the speech, Dalton had to resign and this might have made Chetty all the more determined to maintain secrecy. अब इसी वजह से वहां पे डाल्टन को जब रिजाइन करना पड़ा तो जो चेट्टी साहब हमारे इंडिया में बजट बना रहे थे, जिन्होंने 1947 में 26 नवंबर को इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला बजट पेश किया, वो भी घबरा गए कि अच्छा यार ये तो सिक्रेसी मेंटेन न करने से बड़ा लफड़ा हो सकता है, तो इस चीज का ध्यान रखा गया। तो ब्रिटेन से आपको दो कनेक्शन मिल रहे हैं, एक सिक्रेसी वाला और एक टाइमिंग वाला। भाई 12 बजे दोपहर में वो लोग करते थे, इंडिया में उस समय शाम के साढ़े पांच बज रहे होते थे, तो हमारा हमेशा बजट साढ़े पांच बजे आता था, जबकि 1999 में ये ट्रेंड यशवंत सिन्हा जी द्वारा चेंज किया गया। ठीक है, ये कुछ बस इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप ध्यान में रख लीजिए। बजट टाइमिंग आप देख लीजिए, former finance minister Yashwant Sinha का पिक्चर लगा हुआ है लेफ्ट हैंड साइड पे।
Sinha propose to change the budget presentation timing from 5 PM to 11 AM. तो टाइम चेंज करने वाले कौन थे? वो हमारे सिन्हा जी थे। हमेशा साढ़े पांच बजे शाम को जो बजट पेश होता था उसकी टाइमिंग चेंज की गई, साढ़े पांच से ग्यारह एम कर दिया गया। कब? 1999 में ब्रिटेन कनेक्शन को खत्म कर दिया गया। The change got implemented on February 27, 1999. Since then, subsequent finance minister followed this tradition and presented their budget at 11 AM. तो ध्यान रखिएगा, बजट की टाइमिंग चेंज कब हुई थी? 1999 में यशवंत सिन्हा जी जब फाइनेंस मिनिस्टर थे तब शाम के साढ़े पांच बजे से चेंज करके क्या कर दिया गया, मॉर्निंग का 11 बजे का टाइमिंग कर दिया गया। ये सब इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अपने ध्यान में रखिएगा बजट के रिलेटेड। इसमें से क्वेश्चन कभी भी आए तो आपके क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। अब देखते हैं शॉर्ट में मोस्ट नंबर ऑफ बजट्स की अगर बात करें तो आपके former prime minister Morarji Desai picture में दिख रहे हैं, क्योंकि इन्होंने सबसे ज्यादा समय, जब से ज्यादा बार बजट प्रेजेंट किया है। Former prime minister Morarji Desai hold the record of presenting the most number of budget in history of India. कितने बजट इन्होंने पेश किए? 10 budgets during his period stint as finance minister during 1962-69। इन्होंने 10 बार बजट प्रेजेंट किया है, फॉलोड बाय पी चिदम्बरम जिन्होंने 9 बार प्रेजेंट किया है, प्रणब मुखर्जी 8 बार इन्होंने बजट प्रेजेंट किया है, यशवंत सिन्हा ने 8 बार किया है और मनमोहन सिंह जी ने 6 बार बजट प्रेजेंट किया है अभी तक के इतिहास में। ठीक है, तो सबसे बड़ा रिकॉर्ड किसके पास है? मोरारजी देसाई, जो कि हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं। ध्यान रहेगा आपको। चलिए, ये बस इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं कुछ। आइकनिक बजट की बात कर लेते हैं। जो बजट्स हैं उनको कुछ कई बार नाम दिया गया है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। बजट को डिफरेंट डिफरेंट नाम। देखिए, the black budget, black budget अगर आपके पेपर में आता है, ब्लैक बजट के रिलेटेड कोई भी बात होती है तो ब्लैक बजट किसे कहा गया है, कौन से बजट को? 1973-74 बजट, 1973-74 बजट जिसे प्रेजेंट किया था यशवंतराव बी चौहान ने इन दी कब? In Indira Gandhi government was called the black budget. तो ब्लैक बजट की अगर कभी भी बात आती है तो आपको ध्यान में रहना चाहिए, it was the budget presented by Y B Chavan under prime ministership of Shrimati Gandhi. कब? तिहत्तर चौहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर में इन्होंने प्रेजेंट किया था, उसे ब्लैक बजट के तौर पे जाना जाता है। Reason, fiscal deficit during that year was rupees 550 crore and it was a time when India was going through acute financial distress. Black budget ध्यान में रहेगा, ये फैक्चुअल चीज है जो कि आपके वनडे एग्जाम या कहीं भी <clears throat> फ्लैश हो सकता है एज अ क्वेश्चन, प्लस जब आप मेंस में चीजों को लिखते हैं तो वहां पे भी आपके लिए एज अ फॉडर ये काम करेगा, बस आपके दिमाग में चलता रहे तो ठीक है। Next carrot and stick budget की अगर बात करें तो it was presented by VP Singh. ये हमारे भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं वीपी सिंह साहब, वैसे ही जैसे मोरारजी देसाई, वो भी हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। जो फरवरी 28, 1986 को बजट प्रेजेंट किया गया था, it was a step forward towards dismantling licence Raj in India. Licence राज को खत्म करने के लिए it was called carrot and stick budget as it offered both rewards and punishment. यहां पे मोडवैट का इंट्रोडक्शन हुआ था, modified value added tax, credit for lowering the cascading effect of tax and consumer had to pay while also launching an intense drive against smuggler, black marketer and tax evaders. तो ध्यान रखिएगा, अगर बात करें कैरेट एंड स्टिक बजट की तो it was presented by former prime minister VP Singh, जब वो फाइनेंस मिनिस्टर थे कांग्रेस गवर्नमेंट में, 28 फरवरी 1986। एपोकल बजट की बात करें, इपोकल बजट तो Manmohan Singh landmark 1991 budget under PV Narasimha Rao government that <clears throat> ended license Raj and began the era of economic liberalization is known as epochal budget. It was presented at a time when India was on the brink of economic collapse. Among the other things, slashed custom duty from twenty, 220% to 150%. जब एलपीजी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन का माहौल बना था 1991 में, जब मनमोहन सिंह जी ने बजट पेश किया था नरसिम्हा राव गवर्नमेंट में, उसे कहा गया था इपोकल बजट। तो ध्यान रखिएगा, 91 वाला बजट, 86 वाला बजट आपका कैरेट एंड स्टिक था बीपी सिंह, और आपका जो ब्लैक बजट वाईवी चौहान ने 73-74 में पेश किया था, तो तीन हो गए, 73-74 black budget by YB Chauhan, 86 में आपके बीपी सिंह ने carrot and stick budget present किया था और इपोकल बजट पेश किया था किसने, मनमोहन सिंह जी ने। Millennium budget, Yashwant Sinha millennium budget in 2000 laid the road map for growth of India's information technology. IT को बहुत बढ़ावा दिया गया था millennium budget industry as it phased out incentives on software export and lowered custom duty. तो आईटी को बहुत ज्यादा पुश किया गया था यह 2000 में जब यशवंत सिन्हा जी ने बजट पेश किया था, जिसे क्या कहा गया, मिलेनियम बजट का तमगा मिला। तो ध्यान रखिएगा, मिलेनियम बजट यह 2000। रोल बैक बजट की बात की जाए तो अगेन 2002-2003 में यशवंत सिन्हा जी द्वारा जो बजट पेश किया गया था, एनडीए government headed by Atal Bihari Vajpayee is popularly remembered as roll back budget.
As several proposal in it were withdrawn और रोल बैक। क्यों? 2002-2003 में यशवंत सिन्हा ने एक जो बजट पेश किया था अटल बिहारी गवर्नमेंट में, उसके काफी प्रपोजल्स वापस ले लिए गए थे, इसीलिए उसे रोल बैक बजट भी कहा जाता है। और once in a century budget Nirmala Sitharaman on February 1 2021, last year जो बजट पेश किया था निर्मला सीतारमन जी ने, what she called the once in a century budget as it looked to revive Asia's third largest economy via investing in infrastructure and healthcare. तो जो निर्मला सीतारमन जी ने 2021 में 1 फरवरी को, पूजा जी बहुत बहुत स्वागत है आपका क्लास में, 1 फरवरी को जो 2021 में निर्मला सीतारमन जी ने बजट पेश किया था उसे क्या कहा गया? उसे तमगा मिला once in a century budget का उसे तमगा मिला, क्योंकि एशिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स लिए गए, investing in infrastructure, health care, ठीक है, while relying on aggressive privatisation को करते हुए इन्वेस्टमेंट किया गया आपके हेल्थ केयर और इंफ्रास्ट्रक्चर में, ठीक है। तो ये आपका वंस इन अ मिलेनियम का बजट हो गया। तो यहाँ पे आपका इंफॉर्मेशन समाप्त होता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं लेके आया था, हिस्टोरिकल फैक्ट्स। अगर आज की बात की जाए तो काफी चीजें हैं, जैसे अब रेल आपके वंदे भारत आप जानते हैं, उनके रिलेटेड कुछ न्यूज आई है कि 400 वंदे भारत ट्रेन स्टार्ट की जाएंगी। वैसे ही आपका जो मिनिमम ऑल्टरनेटिव टैक्स है उसको मैं आज के बारे में बात कर रहा हूं, 18.5% रखा जाएगा, ठीक है। रोजगार जनरेट किए जाएंगे 60 लाख तक, 20 लाख तक हाउसिंग स्कीम के तहत कुछ चीजें आई हैं जो आज का बजट पार्लियामेंट में डिस्कस हो रहा है, जिसके की फैक्ट्स मैम आपके सामने प्रेजेंट करेंगी, ठीक है। तो ये सारी चीजों को आप ध्यान रखिएगा। बजट के ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन था आपके लिए। बजट सब लोग पढ़ेंगे, सब लोग देखेंगे, लेकिन उसके कुछ इंटरेस्टिंग हिस्टोरिकल फैक्ट्स मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था, जो मैंने अभी किया। इन चीजों को ध्यान रखिएगा, कहीं ना कहीं एग्जाम में एज अ क्वेश्चन आपके सामने आ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, take care, bye bye, good bye.